हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Sandeep Das Gupta and welcome to Achieverly. आज हम लोग NCERT Class 9 History का चैप्टर 1 का पार्ट 4 शुरू करने जा रहे हैं। चैप्टर 1 का पार्ट 1, पार्ट 2 एंड पार्ट 3 के लेक्चर्स अपलोड हो चुके हैं और मैंने class 9 history का एक सेपरेट प्लेलिस्ट भी क्रिएट कर दिया है। प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जो लोग नए आए हैं वहां से उन वीडियोस को देख सकते हैं। अगर आपको कुछ डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एनसीईआरटी के बुक्स को आप एनसीईआरटी के वेबसाइट से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, तो वहां से आप इस बुक को डाउनलोड कर लें और आज का लेक्चर देखने के बाद एक बार इस चैप्टर को पढ़ लें, जिससे कि आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलिए अब आज का लेक्चर शुरू करते हैं। Chapter 1, the French revolution, फ्रांसीसी क्रांति। हम लोगों ने पिछले लेक्चर्स में चैप्टर 1 के पार्ट 1 को, उसके बाद पार्ट 2 को और उसके बाद पार्ट 3 को कवर कर लिया है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पार्ट 1, पार्ट 2 और पार्ट 3 के लेक्चर का लिंक मिल जाएगा। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो पहले आप वो देख लें, फिर आज के लेक्चर के साथ कंटिन्यू करें। आज हम लोग चैप्टर 1 के पार्ट 4 को शुरू करने जा रहे हैं। इसमें हम लोग इन टॉपिक्स को एक एक करके डिटेल से समझेंगे। तो चलिए अब आज का लेक्चर शुरू करते हैं। The life of a revolutionary women, Olympe de Gouges. क्रांतिकारी महिला ओलंप दे गूज का जीवन। Olympe de Gouges was one of the most important of the politically active women in revolutionary France. France में जब रिवॉल्यूशन चल रहा था उस वक्त बहुत सारी महिलाएं पॉलिटिकली एक्टिव थी। उनमें से एक थी Olympe de Gouges. Olympe de Gouges क्रांतिकालीन फ्रांस की राजनीतिक रूप से सक्रिय महिलाओं में सबसे महत्वपूर्ण थी। She protested against the Constitution and the Declaration of Rights of Man and Citizen as they excluded women from basic rights that each human being was entitled to. उन्होंने संविधान का विरोध किया और जो मैन एंड सिटीजन के लिए डिक्लेरेशन ऑफ राइट्स आया था उसका विरोध किया, क्योंकि उसमें महिलाओं को बेसिक राइट्स से वंचित रखा गया था जो सभी ह्यूमन बींग्स को प्राप्त होने चाहिए थे। उन्होंने संविधान तथा पुरुष एवं नागरिक अधिकार घोषणा पत्र का विरोध किया, क्योंकि उसमें महिलाओं को मानव मात्र के मूलभूत अधिकारों से वंचित रखा गया था।
So in 1791 she wrote a declaration of the rights of women and citizen which she addressed to the Queen and to the members of the National Assembly, demanding that they act upon it. 1791 में उन्होंने declaration of rights of women and citizen लिखा और उसे नेशनल असेंबली और क्वीन के पास भेजा और डिमांड किया कि उस पर एक्शन लिया जाए। इसलिए उन्होंने सन 1791 में महिला एवं नागरिक अधिकार घोषणा पत्र तैयार किया, जिसे महारानी और नेशनल असेंबली के सदस्यों के पास ये मांग करते हुए भेजा कि इस पर कार्रवाई की जाए। In 1793, Olympe de Gouges criticized the Jacobean government for forcibly closing down women's clubs. 1793 में जब जैकोबियन गवर्नमेंट ने वुमेन क्लब्स को फोर्सफुली बंद करवा दिया था, तब ओलंप दे गूज ने जैकोबियन गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज किया था। सन 1793 में ओलंप दे गूज ने महिला क्लबों को जबरदस्ती बंद कर देने के लिए जैकोबिन सरकार की आलोचना की। She was tried by the National Convention, which charged her with treason. Soon after this, she was executed. National Convention ने ओलंप दे गूज पर देशद्रोह का मुकदमा चलाया और इसके बाद उन्हें एग्जीक्यूट कर दिया गया। उन पर नेशनल कन्वेंशन द्वारा देशद्रोह का मुकदमा चलाया गया। इसके तुरंत बाद उन्हें फांसी पर लटका दिया गया। अब हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक है some of the basic rights set forth in Olympe de Gouges declaration. Olympe de Gouges के घोषणा पत्र में उल्लिखित कुछ मूलभूत अधिकार। Women is born free and remains equal to man in rights. Women free यानी स्वतंत्र पैदा हुए हैं और महिलाओं के अधिकार पुरुषों के समान हैं। औरत जन्मना स्वतंत्र है और अधिकारों में पुरुष के समान है। The goal of all political associations is the preservation of the natural rights of women and man. These rights are liberty, property, security and above all, resistance to oppression. जितने भी पॉलिटिकल एसोसिएशंस बनते हैं उनका एम होना चाहिए कि पुरुष और महिलाओं के नेचुरल राइट्स को प्रोटेक्ट करे, प्रिजर्व करे। ये अधिकार है right to liberty, right to property, right to security, resistance to oppression. तो ये पॉलिटिकल एसोसिएशन इन राइट्स को प्रोटेक्ट करे।
सभी राजनीतिक संगठनों का लक्ष्य पुरुष एवं महिला के नैसर्गिक अधिकारों को संरक्षित करना है। ये अधिकार है स्वतंत्रता, संपत्ति, सुरक्षा और सबसे बढ़कर शोषण के प्रतिरोध का अधिकार। The source of all sovereignty resides in the nation, which is nothing but the union of women and man. एक राष्ट्र को सोवरेनिटी का सोर्स उसी राष्ट्र से आता है, मतलब लोगों से आता है। इन लोगों में पुरुष और महिलाएं दोनों शामिल हैं। ये यूनियन है वुमेन और मैन का। समग्र संप्रभुता का स्रोत राष्ट्र में निहित है, जो पुरुषों एवं महिलाओं के संघ के सिवाय कुछ नहीं है। The law should be the expression of the general will. All female and male citizens should have a say, either personally or by their representatives in its formulation. It should be the same for all. Law एक जनरल will यानी सामान्य इच्छा को एक्सप्रेस करता है, मतलब जो लोगों की इच्छा है कानून वैसे ही बनाए जाएंगे, लेकिन इस बात का ध्यान रखा जाएगा कि सोसाइटी को नुकसान ना पहुंचे। कानून के फॉर्मेशन में पुरुष और महिलाएं दोनों पार्टिसिपेट कर सकते हैं, पर्सनली या फिर रिप्रेजेंटेटिव्स के द्वारा। कानून की नजर में सभी नागरिक बराबर हैं। कानून सामान्य इच्छा की अभिव्यक्ति होनी चाहिए। सभी महिला एवं पुरुष नागरिकों का या तो व्यक्तिगत रूप से या अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से विधि निर्माण में दखल होना चाहिए। ये सभी के लिए समान होना चाहिए। All female and male citizens are equally entitled to all honours and public employment according to their abilities and without any other distinction than that of their talents. सभी फीमेल एंड मेल सिटीजन अपने एबिलिटीज के अकॉर्डिंग पब्लिक एम्प्लॉयमेंट और ऑनर के हकदार है। इसमें किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। सभी महिला एवं पुरुष नागरिक अपनी योग्यता एवं प्रतिभा के बल पर समान रूप से एवं बिना किसी भेदभाव के हर तरह के सम्मान व सार्वजनिक पद के हकदार हैं। No women is an exception. She is accused, arrested and detained in cases determined by law. Women, like men, obey this rigorous law. कोई भी महिला एक्सेप्शन नहीं है। अगर वो कोई क्राइम करती है तो लॉ के अनुसार उसे एक्यूज किया जा सकता है, अरेस्ट किया जा सकता है, डिटेन किया जा सकता है। सभी महिलाओं को पुरुषों के जैसे कठोर कानूनों को मानना पड़ेगा।
कोई भी महिला अपवाद नहीं है। ये विधि सम्मत प्रक्रिया द्वारा अपराधी ठहराई जा सकती हैं, गिरफ्तार और नजरबंद की जा सकती हैं। पुरुषों की तरह महिलाएं भी इस कठोर कानून का पालन करें। अब हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक है The Abolition Of Slavery, दास प्रथा का उन्मूलन। One of the most revolutionary social reforms of the Jacobean regime was the abolition of slavery in the French colonies. Jacobins के शासन के दौरान उन्होंने सोशल रिफॉर्म्स लाने के लिए जो एक रिवॉल्यूशनरी कदम उठाया था वो था फ्रेंच कॉलोनीज से स्लेवरी को खत्म करना। फ्रांसीसी उपनिवेशों में दास प्रथा का उन्मूलन जैकोबिन शासन के क्रांतिकारी सामाजिक सुधारों में से एक था। The colonies in the Caribbean, Martinique, Guadeloupe and San Domingo were important suppliers of commodities such as tobacco, indigo, sugar and coffee. Caribbean में जो फ्रेंच कॉलोनीज थे जैसे मार्टिनिक, ग्वाडेलोप, सैन डोमिंगो, वे टोबैको, इंडिगो, शुगर, कॉफी के बहुत ही इंपॉर्टेंट सप्लायर्स थे। कैरिबियाई उपनिवेश Martinique, Guadeloupe and San Domingo तंबाकू, नील, चीनी एवं कॉफी जैसी वस्तुओं के महत्वपूर्ण आपूर्तिकर्ता थे। But the reluctance of Europeans to go and work in distant and unfamiliar lands meant a shortage of labor on the plantations. Europeans unfamiliar lands यानी अपरिचित जगहों पर और दूर जाकर काम नहीं करना चाहते थे। इसका एक ही मतलब था प्लांटेशंस में शॉर्टेज ऑफ लेबर। अपरिचित एवं दूर देश जाने और काम करने के प्रति यूरोपियों की अनिच्छा का मतलब था बागानों में श्रम की कमी। So this was met by a triangular slave trade between Europe, Africa and the Americas. इस शॉर्टेज ऑफ लेबर को पूरा करने के लिए यूरोप, अफ्रीका और अमेरिका के बीच में ट्रायंगुलर स्लेव ट्रेड शुरू हुआ। इस कमी को यूरोप, अफ्रीका एवं अमेरिका के बीच त्रिकोणीय दास व्यापार द्वारा पूरा किया गया। The slave trade began in the seventeenth century. Seventeen century में ये स्लेव ट्रेड शुरू हुआ था। दास व्यापार सत्रहवीं शताब्दी में शुरू हुआ।
French merchants sailed from the ports of Bordeaux और Nantes to the African coast where they bought slaves from local chieftains. Bordeaux और नानते के बंदरगाहों से फ्रेंच मर्चेंट जहाज लेकर अफ्रीका के तट तक जाते और वहां के स्थानीय सरदारों से स्लेव्स खरीदते थे। फ्रांसीसी सौदागर बोर्डे या नानते बंदरगाह से अफ्रीका तट पर जहाज ले जाते थे, जहां वे स्थानीय सरदारों से दास खरीदते थे। Branded and shackled, the slaves were packed tightly into ships for the 3 month long voyage across the Atlantic to the Caribbean. There they were sold to plantation owners. Slaves पर ब्रांड दिया जाता था और उन्हें बांधकर जहाजों में टाइटली पैक कर दिया जाता था। फिर वहां से उनको 3 महीने समुद्री रास्ते से ट्रैवल करके कैरेबियन कंट्रीज ले जाते, वहां उन्हें बागान मालिकों को बेच दिया जाता था। दासों को दाग कर एवं हथकड़ियां डालकर अटलांटिक महासागर के पार कैरिबियाई देशों तक 3 माह की लंबी समुद्री यात्रा के लिए जहाजों में ठूस दिया जाता था। वहां उन्हें बागान मालिकों को बेच दिया जाता था। The exploitation of slave labor made it possible to meet the growing demand in European markets for sugar, coffee and indigo. Slave labour का बहुत ज्यादा एक्सप्लॉयटेशन होता था, उनसे बहुत ज्यादा काम करवाया जाता था, जिससे यूरोपियन मार्केट में शुगर, कॉफी, इंडिगो की जरूरतों को पूरा किया जा सके। दास श्रम के बल पर यूरोपीय बाजारों में चीनी, कॉफी एवं नील की बढ़ती मांग को पूरा करना संभव हुआ। Port cities like Bordeaux and Nantes owed their economic prosperity to the flourishing slave trade. Bordeaux और नानते जैसे पोर्ट सिटीज स्लेव ट्रेड के वजह से ही प्रॉस्परस हो पाए थे। बोर्डे और नानते जैसे बंदरगाह फलते फूलते दास व्यापार के कारण ही समृद्ध नगर बन पाए। Throughout the eighteenth century there was little criticism of slavery in France. Eighteen century में स्लेवरी की ज्यादा निंदा आलोचना नहीं हुई थी फ्रांस में। 18वीं सदी में फ्रांस में दास प्रथा की ज्यादा निंदा नहीं हुई।
The National Assembly held long debates about whether the rights of man should be extended to all French subjects, including those in the colonies. National Assembly में इस बात पे बहस चली थी कि व्यक्ति के अधिकार को नागरिकों के साथ-साथ कॉलोनीज में रहने वाले फ्रेंच सब्जेक्ट्स यानी फ्रांसीसी प्रजा को दिए जाए या नहीं। नेशनल असेंबली में लंबी बहस हुई कि व्यक्ति के मूलभूत अधिकार उपनिवेशों में रहने वाली प्रजा सहित समस्त फ्रांसीसी प्रजा को प्रदान किए जाए या नहीं। But it did not pass any laws, fearing opposition from businessmen whose income depended on the slave trade. लेकिन नेशनल असेंबली ने इस पर कोई लॉ पास नहीं किया था क्योंकि उन्हें डर था कि जो बिजनेसमैन स्लेव ट्रेड करते हैं, जिनकी इनकम स्लेव ट्रेड पे ही टिकी हुई है, वे इसका विरोध कर सकते हैं। परंतु दास व्यापार पर निर्भर व्यापारियों के विरोध के भय से नेशनल असेंबली में कोई कानून पारित नहीं किया गया। It was finally the convention which in 1794 legislated to free all slaves in the French overseas possessions. फिर बाद में कन्वेंशन ने 1794 में कानून पारित किया जिससे फ्रेंच कॉलोनीज में स्लेवरी को खत्म किया जाए और स्लेव्स को आजाद किया जाए। लेकिन अंततः सन 1794 के कन्वेंशन ने फ्रांसीसी उपनिवेशों में सभी दासों की मुक्ति का कानून पारित कर दिया। This, however, turned out to be a short-term measure. 10 years later, Napoleon reintroduced slavery. लेकिन ये एक शॉर्ट टर्म मेजर था क्योंकि 10 साल बाद नेपोलियन बोनापार्ट ने वापस से स्लेवरी को शुरू कर दिया था। पर यह कानून एक छोटी सी अवधि तक ही लागू रहा। 10 वर्ष बाद नेपोलियन ने दास प्रथा पुनः शुरू कर दी। Plantation owners understood their freedom as including the right to enslave African in pursuit of their economic interests. Plantation owners यानी बागानों के मालिकों को आजादी मिल गई अफ्रीकन्स को स्लेव बनाने के लिए, ताकि प्लांटेशन ओनर्स अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट को पूरा कर सके।
बागान मालिकों को अपने आर्थिक हित साधने के लिए अफ्रीकी लोगों को गुलाम बनाने की स्वतंत्रता मिल गई। Slavery was finally abolished in French colonies in 1848. 1848 में फाइनली फ्रेंच कॉलोनीज से स्लेवरी एबोलिश हुआ। फ्रांसीसी उपनिवेशों से अंतिम रूप से दास प्रथा का उन्मूलन 1848 में किया गया। अब हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक है the revolution and everyday life, क्रांति और रोजाना की जिंदगी। Can politics change the clothes people wear, the language they speak और the books they read? क्या राजनीति लोगों का पहनावा, उनकी बोलचाल अथवा उनके द्वारा पढ़ी जाने वाली पुस्तकों को बदल सकती है? The years following 1789 in France saw many such changes in the lives of men, women and children. 1789 के बाद आने वाले वर्षों में फ्रांस में कई चेंजेस दिखे जिसने पुरुष, महिलाओं और बच्चों के जीवन में बहुत चेंजेस लाए। सन 1789 से बाद के वर्षों में फ्रांस के पुरुषों, महिलाओं एवं बच्चों के जीवन में ऐसे अनेक परिवर्तन आए। The revolutionary governments took it upon themselves to pass laws that would translate the ideals of liberty and equality into everyday practice. Revolutionary government ने लॉ पास किया और लिबर्टी, इक्वलिटी जैसे आइडियल्स को डे टू डे लाइफ में उतारने का प्रयास किया। क्रांतिकारी सरकारों ने कानून बनाकर स्वतंत्रता एवं समानता के आदर्शों को रोजाना की जिंदगी में उतारने का प्रयास किया। One important law that came into effect soon after the storming of the Bastille in the summer of 1789 was the abolition of censorship. एक जो इंपॉर्टेंट लॉ पास हुआ 1789 में बैस्टिल के किले के टूटने के बाद, वो था एबोलिशन ऑफ सेंसरशिप। बास्तिल के विध्वंस के बाद सन 1789 की गर्मियों में जो सबसे महत्वपूर्ण कानून अस्तित्व में आया वो था सेंसरशिप की समाप्ति। In the old regime all written material and cultural activities, books, newspapers, plays could be published or performed only after they had been approved by the censors of the king.
ओल्ड रिजीम में जितने भी रिटेन मटेरियल थे, जैसे बुक्स, न्यूज़पेपर और कल्चरल एक्टिविटीज थी जैसे प्लेस, उनको पब्लिश या फिर परफॉर्म तभी किया जा सकता था जब किंग के सेंसर ऑफिशियल्स उसको पास करते थे। प्राचीन राजतंत्र के अंतर्गत तमाम लिखित सामग्री और सांस्कृतिक गतिविधियों, किताब, अखबार, नाटक को राजा के सेंसर अधिकारियों द्वारा पास किए जाने के बाद ही प्रकाशित या मंचित किया जा सकता था। Now the Declaration of the Rights of Man and Citizen proclaimed freedom of speech and expression to be a natural right. जब Declaration of Rights of Man and Citizen बना, उसमें freedom of speech and expression को नेचुरल राइट घोषित कर दिया गया। परंतु अब अधिकारों के घोषणा पत्र ने भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को नैसर्गिक अधिकार घोषित कर दिया। Newspapers, pamphlets, books and printed pictures flooded the towns of France, from where they travelled rapidly into the countryside. France में newspaper, pamphlets, books, printed pictures की बाढ़ आ गई, जहां से वे ग्रामीण क्षेत्रों में भी फैल गए। परिणाम स्वरूप फ्रांस के शहरों में अखबारों, पर्चों, पुस्तकों एवं छपी हुई तस्वीरों की बाढ़ आ गई, जहां से वो तेजी से गांव देहात तक जा पहुंची। They all described and discussed the events and changes taking place in France. In newspapers, pamphlets etcetera में फ्रांस में जो इवेंट्स चल रहे थे और उनके वजह से जो चेंजेस आ रहे थे उसको डिस्क्राइब किया जाता था और उस पर डिस्कशन भी होता था। उनमें फ्रांस में घट रही घटनाओं एवं परिवर्तनों का ब्यौरा और उन पर टिप्पणी होती थी। Freedom of the press also meant that opposing views of events could be expressed. Freedom of press का मतलब था कि इन इवेंट्स पर जो विरोधी मत होता था उसे भी एक्सप्रेस किया जाता था। प्रेस की स्वतंत्रता का मतलब ये था कि किसी भी घटना पर परस्पर विरोधी विचार भी व्यक्त किए जा सकते थे। Each side sought to convince the others of its position through the medium of print. दोनों साइड प्रिंट मीडिया का इस्तेमाल करके अपनी बात रखना चाहता था।
प्रिंट माध्यम का उपयोग करके एक पक्ष ने दूसरे पक्ष को अपने दृष्टिकोण से सहमत कराने की कोशिश की। Plays, songs and festive processions attracted large numbers of people. Plays, songs और फेस्टिव प्रोसेशन में बहुत ज्यादा लोग जाने लगे। नाटक, संगीत और उत्सवी जुलूसों में असंख्य लोग जाने लगे। This was one way they could grasp and identify with ideas such as liberty of justice that political philosophers wrote about at length in texts which only a handful of educated people could read. Justice और लिबर्टी के बारे में फिलोसोफर्स लंबे लंबे लेख लिखते थे जिन्हें केवल कुछ ही एजुकेटेड पीपल पढ़ पाते थे, लेकिन अब नाटकों में, संगीत और उत्सवी जुलूसों में लोग जाने लगे और उनको लिबर्टी और जस्टिस के मुद्दों को समझने में आसानी हुई। स्वतंत्रता और न्याय के बारे में राजनीतिज्ञों व दार्शनिकों के पांडित्यपूर्ण लेखन को समझने और उनसे जुड़ने का ये लोकप्रिय तरीका था, क्योंकि किताबों को पढ़ना तो मुट्ठी भर शिक्षितों के लिए ही संभव था। कंक्लूजन, सारांश। In 1804 Napoleon Bonaparte crowned himself Emperor of France. 1804 में नेपोलियन बोनापार्ट ने खुद को फ्रांस का एम्परर घोषित कर दिया। 1804 में नेपोलियन बोनापार्ट ने खुद को फ्रांस का सम्राट घोषित कर दिया। He set out to conquer neighbouring European countries, dispossessing dynasties and creating kingdoms where he placed members of his family. उसने नेबरिंग यूरोपियन कंट्रीज को कॉन्कर किया, पुराने डायनेस्टीज को खत्म किया और नए किंगडम्स की स्थापना की, जहां पे उसने अपने फैमिली मेंबर्स को प्लेस किया। उसने पड़ोस के यूरोपीय देशों की विजय यात्रा शुरू की। पुराने राजवंशों को हटाकर उसने नए साम्राज्य बनाए और उनकी बागडोर अपने खानदान के लोगों के हाथ में दे दी। Napoleon saw his role as a moderniser of Europe. Napoleon खुद को यूरोप के आधुनिकीकरण का अग्रदूत मानता था। He introduced many laws such as the protection of private property and a uniform system of weights and measures provided by the decimal system. उसने बहुत सारे नए लॉज इंट्रोड्यूस किए, जैसे प्राइवेट प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट किया, फिर डेसिमल सिस्टम पे बेस्ड वेट्स एंड मेजरमेंट को यूनिफॉर्म बनाया।
उसने निजी संपत्ति की सुरक्षा के कानून बनाए और दशमलव पद्धति पर आधारित नाप तौल की एक समान प्रणाली चलाई। Initially, many saw Napoleon as a liberator who would bring freedom for the people. शुरुआत में नेपोलियन को लोगों ने लिबरेटर यानी मुक्तिदाता के रूप में देखा था। लोगों को लगता था कि वो जनता को स्वतंत्रता दिलवाएंगे। शुरू शुरू में बहुत सारे लोगों को नेपोलियन मुक्तिदाता लगता था और उससे जनता को स्वतंत्रता दिलाने की उम्मीद थी। But soon the Napoleonic army came to be viewed everywhere as an invading force. लेकिन जल्द ही लोगों ने नेपोलियन और उसकी आर्मी को हमलावर मानने लगे। पर जल्द ही उसकी सेनाओं को लोग हमलावर मानने लगे। He was finally defeated at Waterloo in 1815. Many of his measures that carried the revolutionary ideas of liberty and modern laws to other parts of Europe had an impact on people long after Napoleon had left. Napoleon 1815 में वाटरलू के वार में हार गया। नेपोलियन के मृत्यु के बाद भी उसके रिवॉल्यूशनरी आइडियाज लोगों को इंस्पायर करते रहे। उसके लिबर्टी और मॉडर्न लॉ के विचारों ने यूरोप के दूसरे पार्ट्स पे भी लोगों पर काफी प्रभाव डाला था। आखिरकार 1815 में वाटरलू में उसकी हार हुई। यूरोप के बाकी हिस्सों में मुक्ति और आधुनिक कानूनों को फैलाने वाले उसके क्रांतिकारी उपायों का असर उसकी मृत्यु के काफी समय बाद सामने आया। The ideas of liberty and democratic rights were the most important legacy of the French Revolution. Liberty और डेमोक्रेसी के विचार फ्रेंच रिवॉल्यूशन की सबसे इंपॉर्टेंट विरासत हैं। स्वतंत्रता और जनवादी अधिकारों के विचार फ्रांसीसी क्रांति की सबसे महत्वपूर्ण विरासत थे। These spread from France to the rest of Europe during the 19th century where feudal systems were abolished. 19th century में ये विचार फ्रांस से यूरोप के दूसरे देशों में फैले। इन विचारों ने फ्यूडल सिस्टम को एबोलिश कर दिया। ये विचार 19वीं सदी में फ्रांस से निकलकर बाकी यूरोप में फैले और इनके कारण वहां सामंती व्यवस्था का नाश हुआ।
Colonized peoples reworked the idea of freedom from bondage into their movements to create a sovereign nation state. Colonies के लोगों ने बॉन्डेज से फ्रीडम यानी स्लेवरी से फ्रीडम के विचारों को रीडिफाइन किया और उन्हें अपने मूवमेंट्स में शामिल किया ताकि एक सोवरेन नेशन स्टेट बना सके। औपनिवेशिक समाजों ने संप्रभु राष्ट्र राज्य की स्थापना के अपने आंदोलनों में दासता से मुक्ति के विचार को नई परिभाषा दी। Tipu Sultan and Ram Mohan Roy are two examples of individuals who responded to the ideas coming from revolutionary France. Tipu Sultan और राजा राम मोहन रॉय दो ऐसे व्यक्तित्व थे जो फ्रांस में चल रही रिवॉल्यूशन से काफी इंस्पायर हुए थे। टीपू सुल्तान और राजा राम मोहन रॉय क्रांतिकारी फ्रांस में उपजे विचारों से प्रेरणा लेने वाले दो ठोस उदाहरण थे। Raja Ram Mohan Roy was one of those who was inspired by new ideas that were spreading through Europe at that time. Europe में जो नए विचार फैल रहे थे उन विचारों से राजा राम मोहन रॉय जी काफी इंस्पायर हुए थे। राजा राम मोहन रॉय उस समय यूरोप में फैल रहे नए विचारों से प्रभावित होने वालों में से एक थे। सम इंपॉर्टेंट डेट्स, कुछ महत्वपूर्ण तिथियाँ। इन सारे डेट्स के बारे में हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, यहाँ पे बस रिवीजन के लिए दिया हुआ है। 1774 Louis XVI becomes king of France, faces empty treasury and growing discontent within society of the old regime. 1774 में लुई 16 फ्रांस का राजा बनता है और तब उसे पता चलता है कि ट्रेजरी खाली है और ओल्ड रिजीम के प्रति समाज में डिसकंटेंट यानी असंतोष बढ़ रहा है। 1774 लुई 16 फ्रांस का राजा बनता है, सरकारी खजाना खाली हो चुका है और प्राचीन राजतंत्र के समाज में असंतोष गहराता जा रहा है। 1789 Convocation of Estates General, Third Estate forms National Assembly, the Bastille is stormed, peasant revolts in the countryside. 1789 में स्टेट जनरल की मीटिंग बुलाई जाती है लुई सोलह द्वारा। Third estate national assembly form करता है, बास्टिल को तोड़ दिया जाता है और ग्रामीण इलाकों में पीजेंट रिवोल्ट होता है। 1789 स्टेट्स जनरल का आह्वान, तृतीय एस्टेट नेशनल असेंबली का गठन करता है, बास्तिल पर हमला, देहात में किसानों का विद्रोह।
1791 A constitution is framed to limit the powers of the king and to guarantee basic rights to all human beings. 1791 में संविधान बनाया जाता है जिससे राजा के पावर को कंट्रोल किया जा सके और लोगों को बेसिक ह्यूमन राइट्स प्रोवाइड किया जा सके। 1791 सम्राट की शक्तियों पर अंकुश लगाने और सभी मनुष्यों को मूलभूत अधिकार प्रदान करने के लिए संविधान बनाया जाता है। 1792-93 France becomes a republic, the king is beheaded, overthrow of the Jacobean Republic, a directory rules France. 1792 और 93 में फ्रांस रिपब्लिक बनता है, राजा को मार दिया जाता है, जैकोबियन रिपब्लिक को ओवरथ्रो कर दिया जाता है और डायरेक्टरी रूल स्थापित होता है फ्रांस में। 1792-93 फ्रांस गणराज्य बनता है, सिर काट कर राजा को मार दिया जाता है, जैकोबियन गणराज्य का पतन, फ्रांस पर डायरेक्टरी का शासन। 1804 Napoleon becomes emperor of France, annex large parts of Europe. 1804 में नेपोलियन फ्रांस का एम्परर बनता है और यूरोप के बड़े हिस्से को एनेक्स कर लेता है। 1804 नेपोलियन फ्रांस का सम्राट बनता है, यूरोप के विशाल भूभाग पर कब्जा कर लेता है। 1815 नेपोलियन डिफीटेड एट वाटरलू। 1815 में नेपोलियन वाटरलू में हार जाता है। 1815 वाटरलू में नेपोलियन की हार। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ हम लोग का चैप्टर 1 समाप्त होता है। मैं आशा करता हूं कि आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपको कुछ डाउट है तो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। गुड डे टू एवरीवन। जय हिंद।